नमस्कार दोस्तों, NAMASTE KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि जितने भी KYP सेंटर है और उस पर काम करने वाले LF है, उन सबको फिर से एक बार एग्ज़ाम देना होगा। अगर एग्ज़ाम नहीं देते हैं तो वो सर्टिफाइड LF नहीं कहलाएंगे। तो आप इस चकित में पड़ गए होंगे कि एग्ज़ाम क्यों देना पड़ेगा और सभी को क्यों, तो इसलिए देना पड़ेगा क्योंकि आप जानते हैं कि सेंटर रिन्यूअल हो रहा है और सेंटर रिन्यूअल हो रहा है तो जितने भी सेंटर रिन्यूअल हो रहा है उस पर के जितने भी सर्टिफाइड LF है, अनसर्टिफाइड LF है, सबको एग्जाम देना पड़ेगा और फिर से सर्टिफाइड होना पड़ेगा। इसके अलावे जो नए LF है और वो, वो भी एग्ज़ाम से दे सकते हैं, जो एब्सेंट LF है वो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं और जो एक दो बार फेल कर चुके हैं वो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो इस तरह से आप सभी LF को एक बार फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा और ये एग्ज़ाम जो है 5 अप्रैल 2022 को होने जा रहा है। तो 5 अप्रैल 2022 को जितने भी LF है वो अपना एग्ज़ाम दे, दे, दे सकते हैं और दे करके सर्टिफाइड हो सकते हैं, क्योंकि जितने भी रिन्यूअल सेंटर होगा उन, उन सभी पे आपको एग्ज़ाम दे करके सर्टिफाइड होना पड़ेगा, तभी आप सर्टिफाइड LF कहलाएंगे और अपना बायोमेट्रिक लगा करके अटेंडेंस बना सकते हैं और क्लास चला सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आप सभी को एक बार फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो सो गाइस, आज के वीडियो में आप समझ गए होंगे कि यह क्यों ज़रूरी है एग्ज़ाम देना और किस लिए सारे LF को एग्ज़ाम देना पड़ रहा है। वैसे में आप जानते हैं कि जो OnCet का exam होता है इसमें 3 पेपर होता है, ये पहले भी वीडियो में बता चुके हैं। अगर नहीं आपको जानकारी है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख, देख सकते हैं, या आई बटन पे उसका लिंक चल आ रहा है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि OnCet का exam कैसे होता है और कौन-कौन सा पेपर होता है, वो सारे डिटेल्स उसमें रहेगा। तो सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।